Hi everyone, welcome back to Apni Pariksha. मेरा नाम है दिशा, कैसे हो आप सभी? सो गाइज, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे, छोटी सी वीडियो है कि अब आपको SSC stenographer के स्किल को किस तरीके से करना है सो that आप अपने सीबीटी पे और यहाँ पे दोनों जगह पे इक्वल टाइम दे पाओ। ठीक है, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और इससे पहले कि मैं आगे वीडियो को प्रोसीड करूं गाइज, इस वीडियो पे 300 प्लस लाइक जरूर करवाना, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा ग्रुप में शेयर करना, क्योंकि ये वीडियो आप सबके लिए काफी इंफॉर्मेटिव होने वाली है। हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप लोग जो हैं, जस्ट अ मोमेंट मैं पेन चेंज कर लूं, हाँ जी, थ्री कंडीशंस में है, या तो अभी आप बेसिक्स कर रहे हो, या तो अभी आपकी स्पीड जो है 50 से लेके 80 तक है, और या फिर आपकी स्पीड 80 प्लस है। ये तीन ही कंडीशन होती है स्टेनोग्राफर में। अब मैं हर स्पीड को लेने लग जाऊं कि एक की स्पीड 50 है, एक की 60 है, तो ये इररेलेवेंट है। मैंने तीन भाग में बांट दिया है इन चीजों को कि आप या तो बेसिक्स पे हो, या फिर 50 टू 80 पे हो, या फिर आप 80 टू 100 या 100 प्लस पे हो। अगर गाइज आप लोग बेसिक्स पे हो तो कहीं ना कहीं अभी आप या तो अपनी हिंदी की बुक कंप्लीट कर रहे होंगे या फिर अपनी इंग्लिश की पिटमैन की जो बुक है वो कंप्लीट कर रहे होंगे। ठीक है, दोनों ही कोई भी बुक आप कंप्लीट कर सकते हो। हिंदी की जो स्टेनो है वो थोड़ा जल्दी स्टूडेंट सीख लेते हैं एज कंपेयर टू पिटमैन, मतलब इंग्लिश स्टेनो। तो आप दोनों को क्या करना है, सबसे पहले आपको ये टारगेट रखना है कि अगर आपका एग्जाम अक्टूबर या नवंबर में है, ये तो आपको भी पता है मोस्ट प्रोबेबली एग्जाम अक्टूबर लास्ट में या नवंबर की फर्स्ट वीक में है, तब तक आपको अपने बेसिक्स कंप्लीट कर लेने हैं। अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं सीबीटी के बाद सीख लूंगा तो वो चीज क्वाइट इम्पॉसिबल हो जाएगी, क्योंकि काफी कम टाइम मिलेगा आपको ये करने के लिए। समझिएगा इस बात को। तो आपको अपने बेसिक्स जो हैं वो कंप्लीट करके रखने हैं जब तक आपका एग्जाम हो जाए तब तक। अब कोई बोलेगा मैंने तो आज ही शुरू करा है तो मैं कैसे करूं, भाई ऐसा है फिर आप 2025 ही देख लेना अगर आपको इतना ही वो हो रहा है तो, क्योंकि साफ सीधी सी बात है, जिसको स्टेनो आती है, जिसका सीबीटी अच्छा है, दोनों में एज है, तो ही जाके जो तो ही जाके आपका स्टेनो का पेपर जो है वो क्लियर होगा। तो आपको इस चीज का ट्राई करना है कि अक्टूबर या नवंबर में, नवंबर में जब तक एग्जाम है तब तक एटलीस्ट आपके बेसिक्स हो जाए। ठीक है, हिंदी के भी इंग्लिश के भी। अगर आपकी स्पीड 50 टू 80 है तो डोंट वरी एट ऑल, आप सही कर रहे हो, आप काफी लोगों से आगे हो, क्योंकि काफी जो सीजीएल सीएचएसएल वाले बैठ जाते हैं एग्जाम में, उन्हें पता भी नहीं होता कि ये स्टेनो के एग्जाम में आगे स्किल होती है, बहुत बार होता है। बस इतना ट्राई करना है कि अगर आपकी आज की स्पीड 50 है, 60 है या 70 है, तो आपको इसको एग्जाम तक बस 80 कर लेना है। मैं इतना बोल रही हूँ, बस 80 कर लेना है। और जिसकी स्पीड ऑलरेडी 80 है उसे कुछ नहीं, उस स्पीड को 80 से लेके 90 तक पे कांस्टेंट रखना है, ये नहीं कि आप पीछे हो जाओ, बस इतना करना है। अगर आप इतनी स्पीड पे हो तो आपको इतने पे अपने आप को जो है वो लेके जाना पड़ेगा।
इसके अलावा गाइस अगर आप सीबीटी की तैयारी कर रहे हो और अगर आप टेक्स्ट बुक के मॉक टेस्ट लेना चाहते हो तो आप यूज कर सकते हो कोड APNI अपनी। इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा सारे मॉक टेस्ट पे। अभी फेस्टिवल सीजन आने वाला है, काफी डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। अब देखो 50, 60 और 70 की स्पीड को आपको 80 क्यों लेके जाना है, क्योंकि ग्रेड डी जो है उसमें बोलते 80 है लेकिन आता कम से कम 90 या 95 की फ्लक्चुएशंस तक है। तो इन केस जब आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा तो आपको ये तो पता होगा कि अभी मैं 80 कर रहा हूं तो 95 तो आप आराम से अटेन कर लोगे एक मंथ में, इसका कोई इशू नहीं आएगा, ठीक है। इशू उनके साथ आएगा जो बेसिक्स नहीं कर रहे हैं। और अगर गाइज आपकी 80 के ऊपर की स्पीड है तो कुछ बोलने की मुझे जरूरत नहीं है, आपको बस अपनी कंसिस्टेंसी पे ध्यान देना है, बस कि कंसिस्टेंट रहूंगा, फोकस्ड रहूंगा और बैलेंस करना है बस। आपको सीबीटी पे अपना 80% टाइम देना है और आपके स्किल पे आपको सिर्फ और सिर्फ 20% देना है। दो डे में बस एक आपको टीसी करनी है, that's it. अब आप स्टेनो स्पेसिफिक कहाँ कहाँ से मटेरियल कर सकते हैं, तो हिंदी के लिए तो देखिए रामधारी खंड आती है उनकी, तो 1 एंड 2 दोनों कर लेंगे तो आप सी के लिए भी तैयार हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। इंग्लिश में सर कैलाश चंद्र की मैगजीन आती है और एक प्रोग्रेसिव मैगजीन आती है मंथली बेसिस पे, आपको दोनों का कॉम्बो बना के चलना है। अगर आपकी स्पीड 80 तक है तब तक आपको केसी करना है, ठीक है। केसी मतलब हो गई सर कैलाश चंद्र की मैगजीन्स को हम केसी कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में। और अगर आप प्रोग्रेसिव मैगजीन्स की बात करो तो जब आपकी स्पीड 90 या 90 से ऊपर होने लग जाए तब आप प्रोग्रेसिव की तरफ चले जाना, क्योंकि प्रोग्रेसिव दो लेवल अप होता है ये जो मैगजीन्स है केसी वाली उनसे, ठीक है। आपको डेली बस 1 से 2 घंटे देने हैं। अगर आप प्रोफिशिएंट हो डेली बस एक टीसी करना है और अपनी टाइपिंग की स्पीड को 40 प्लस रखना है। अगर आप बेसिक्स कर रहे हो तो जल्दी कंप्लीट करिए, 50, 70 या 60, 80 इन पे आपकी स्पीड है तो आपको बस एक टीसी करनी डेली, सो that आप कंसिस्टेंट रह सको। और मुझे इसमें एक और चीज ऐड ऑन करनी है जिससे आपकी स्पीड जल्दी बढ़ जाएगी। सपोज करिए आपकी स्पीड 80 है, ये सीन की स्पीड है, और अनसीन की स्पीड आपकी मान लेते हैं 65 है या 70 है, तो इसके लिए आप अनसीन की स्पीड को बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं कि अपनी सीन को जो भी आपकी स्पीड है 90 पे लिखना शुरू कर दीजिए, ऑटोमेटिकली आपकी स्पीड बढ़ेगी। हालांकि 10 दिन तक आपके काफी वर्ड्स मिस होंगे, बट डजेंट मैटर, एक टाइम के बाद 10-15 दिन के बाद आपके वर्ड्स मिस होना कम हो जाएंगे और आपकी स्पीड 90 हो जाएगी। ऑटोमेटिकली जब आपका हाथ 90 पे चल रहा है तो ये जो आपकी स्पीड 70 है ये आपकी 80 हो जाएगी। जितनी बढ़िया आपकी सीन होगी उतनी ज्यादा अच्छी आपकी अनसीन होती रहेगी। इस चीज का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी डेली सिर्फ 1 से 2 घंटा देना है, इससे ऊपर नहीं देना है, क्योंकि ये आपके लिए एक तरीके से सुसाइडल हो जाएगा। क्यों, मैं बताती हूँ।
सपोज करिए आप जो हैं इस टाइम पे सीबीटी में 130 ला रहे हो और आपकी स्पीड 80 या 90 है, तो आपको अभी सीबीटी पे ध्यान इसलिए देना चाहिए क्योंकि हो सकता है कि आप टीयर वन क्लियर कर भी लो, आपको स्किल में बैठने का मौका भी मिल जाए, वहाँ तो आप शोकेस कर लोगे अपना टैलेंट कि हाँ भाई हमें आती है, हमने तो ग्रेड डी क्लियर कर दिया, ग्रेड सी क्लियर कर दिया, बट फाइनल कट ऑफ जब 145 चली गई फॉर एग्जाम्पल, तो वहाँ किसको अपना टैलेंट दिखाओगे, वहाँ टैलेंट नहीं दिखा पाओगे। सीबीटी का सीन क्या है, मैं आपको एक चीज समझा रही हूँ। सीबीटी आपका जितना स्ट्रांग होगा उतना अच्छा आपका स्टेनो करने का मन करेगा। ये जो आपको लोग बोलते हैं ना पहले स्टेनो सीख लो एक साल फिर सीबीटी करना, वो मूर्खता का काम है, मूर्खता का काम है। आपको सीबीटी जितना स्ट्रांग होगा उतना आपका स्किल करने का मन करेगा। और steno is a balance, is a perfect balance कि आपको सीबीटी प्लस स्किल का बैलेंस लेके चलना है, सिर्फ इतना सा काम है। आपको सीबीटी को 80% ऑफ डे देना है और स्किल को 20% देना है। जैसे ही आपका एग्जाम हो जाएगा आपको सीधा स्किल को अपना 100% देना है, दिन के 9-9 10-10 घंटे देने हैं, डेली कम से कम 2-2 3-3 टीसीज लिखनी है, अनसीन लिखनी है। तो वहाँ तो जब आपके मार्क्स अच्छे होंगे, 150 प्लस होंगे, तो आपका मन करेगा कि मैं स्किल कर लेता हूँ या कर लेती हूँ। लेकिन जब मार्क्स कम होते हैं तो फिर एक डाइसी सिचुएशन होती है कि मैं नेक्स्ट ईयर की प्रिपरेशन करूँ या मैं स्किल की करूँ। ये इस दुविधा से बचाने के लिए ही मैं आपको बोल रही हूँ कि पहले आप सीबीटी की तैयारी करो। CBT is best right now, मैं कहूँगी सीबीटी करिए और अच्छे से करिए उसको। और गाइज हमने प्रैक्टिस मेंटोरशिप लॉन्च करी है, ठीक है, इसकी वीडियो आपको आ, मिल जाएगी, ठीक है, पिन करी हुई, आ, ये मैं पिन कर दूँगी कमेंट सेक्शन में, आप उसे एक बार देख लीजिएगा। प्रैक्टिस मेंटोरशिप का मतलब ये है कि हम आपको daily targets, daily schedule provide कर रहे हैं for CBT stenographer, SSC stenographer CBT. अगर आपको लग रहा है आपसे खुद नहीं हो रहा है, आपको मेंटोरशिप की जरूरत है, मेंटोर की जरूरत है, फोकस, डिसिप्लिन, डिटर्मिनेशन की जरूरत है, तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। फीस है मात्र 500, वन टाइम पेमेंट है। एग्जाम डेट तक हम आपको टाइम टेबल प्रोवाइड करेंगे फॉर your CBT. जिसका सिलेबस 60% से ऊपर कंप्लीट है सीबीटी का, वो हमें ज्वाइन कर सकता है। मैं कमेंट में पिन कर दूँगी यूट्यूब उस वीडियो का लिंक, तो जरूर उसे एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि इस प्रैक्टिस मेंटोरशिप से पिछली बार अप्रोक्सीमेटली 70 प्लस स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हुआ है फाइनल। तो कहीं ना कहीं ये काफी रामबाण चीजें रहेंगी आपके लिए, तो आप लोग देख लीजिएगा। बाकी मैं मिलूँगी आपसे आने वाली वीडियोस में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, खुश रहें एंड टेक केयर।